Hello students, welcome to FM online classes, today we are reading in computer elements, class 5th chapter 8 using the internet इस chapter में हम इंटरनेट की उसके बारे में करेंगे इंटरनेट एक worldwide network है जो millions computers को connect करता है यह capable है computer के बीच information share करने के लिए Connecting to the internet इंटरनेट से connecting के लिए आपको एक internet facility एक internet facility के साथ एक computer system के एक model और एक web browser की जरूरत होती है internet service provider ISP इसकी short form है ISP ISP एक ऐसा organization है जो internet जो यह एक ऐसा organization है जो internet के facility प्रवाइड करता है ISP के कुछ एक्जामपल है जैसे एटल, Reliance, MTNL, BSNL modem modem यह आपके computer को internet facility से connect के लिए जरूरी device है web browser यह एक तरह का software है जिसका यूज internet पर web है जिसको access करने के लिए किया जाता है कुछ popular web browser हैं जैसे internet explorer, chromo और mozilla, firefox ठीक है यह हमारे कुछ popular web browser हैं basic terms of the internet internet एक treasure box की तरह हैं इस पर काम करने में capable होने के लिए आईए कुछ conditions और technique के बारे में जानेंगे सबसे पहला है web page web page जब आप internet पर browse करते हैं तो web page आपके computer screen पर display होता है ठीक है एक documents यह page होता है HTML language का यूज करके लिखा गया होता है ठीक है web page जो हमारे तयार के जाता है HTML language का यूज करके लिखा जाता है HTML की फुलफोर्म है hypertext markup language तो यह हमारा web page है क्या है हमारा इसे web page हमारा HTML की language से बनाये जाता है लिखा करके लिखा जाता है URL URL की फुलफोर्म है uniform uniform resource resources locator किसी के घर जाने के लिए हमें उनका address पता होना चाहिए उसी तरह एक URL एक web page add होता है हर page में हर page को एक unique URL होता है यूरल के कुछ example है जैसे देखिए example इसके http-dscdiscovery.com live and http www.hindustan times तो यह हमारे कुछ example ने URL के ठीक है जो URL होता है उसका एक अलग unique एक हर page का अलग unique URL होता है यूनिक यह नहीं बिल्कुल हटके अलग unique URL होता है और जो उसी तरह का URL एक web page में add होता है ठीक है अब है website website एक website से related web page का एक collections होता है इसका एक web add भी है amazon.com, philipcard.com and discovery.com यह हमारे कुछ example है website के ठीक है homepage किसी website को opening page को उसका homepage कहा जाता है किसी website के जो opening page होता है उसको क्या कहा जाता है homepage कहा जाता है website के बारे में basic information provide करने के अलावा homepage में website के other page को का link भी होता है ठीक है तो यह क्या थे यह हमारे basic term थे internet के कौन-कौन से web page URL website और homepage image अब hyperlinks hyperlink एक word paris या image है जो users को files के एक पार्ट में ले जा सकता है यह users को एक ही website या different pages के बीच navigate करने में भी help कर सकता है worldwide wave www dot बार तानि य nurt य वे से वगड़ने recruit chain internet को एक वे अचे पहुआёл हो है इस C होती है ठीक है फेपेंस तक कहुंचने के लिए हमें वेब ब्राउज की जरूरत होती है तो हमाई डबर डबर रोट की फुल फॉर्म क्या है वर्लड वाइड वैप अब है इमेल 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 या enta का इलेक्ट्रोनिक मेल ठीक है फेसिलिटी का यूज इंतरनेट के ठुकरू से इलेक्ट्रोनिक रूप से एक सिस्टमसे दूसरे सिस्टम तक सिस्टम मेल सेंड करने के लिए किया जाता है ठीक detta है यहां एक सिंपल मेल को अपने और्णिरित आइड़े चाने में कई जिनों या वीक भी लग सकते हैं वहीं इलेक्ट्रोनिक मेल को वर्ड में किसी भी हिस्से में कुछ ही समय में डिलीवर किया जा सकता है तो इमेल के वारे में जानते हैं हमारे डोक्यूमेंट्स होते हैं और हमारे जितना भी वर्क होता है हमें बिस्निस का हमारा वर्क होता है हमारे कुछ डोक्यूमेंट्स हमें जोग के लिए अप्लाई करना है हमारे डोक्यूमेंट्स हमें दूसरे ऑफिस में हमें अपने ट्रांसफर करने हैं अपना रेजिम देना तो यह सारे न हम इमेल कर देते हैं इमेल से क्या होता है कि यह एलेक्ट्रोनिक मेल से क किस तरीके से यूज करते हैं हम अपना email account के साथ registering करके उस facility को हमारे जो email है उसको हम क्या करने लिए अकाउंट पाने के लिए जो हमारा account है उसे लेने के लिए किसी एक email facility प्रवाइड रख साथ registering करके उस facility का यूज कर सकते हैं हम ठीक हमें किस तरीके से यूज करना इस बार में बताया है जैसे कि service provider को एक user's name और एक password continue करता है जिसका यूज इस facility का यूज करने के लिए करने के लिए facility provider से connected के लिए किया जाता जा सकता है क्रिएटिंग एन email account email account को create कैसे करते हैं तो create करने के देखें स्टैप्स पर रखें किस तरीके से अपने email account को rate करते हैं जैसे पहले तरीके के हमें email service provide करते हैं और आप इनमेंसे किसी भी website पर अपना email account बना सकते हैं email account बनाने के लिए steps दे रखें हैं जिससे हम यह पता चलेगा कि सबसे पहले आपको internet connect करना है और अपना web browser open करना है ठीक है जैसे जैसे आप steps follow करेंगे वैसे आपको पिक्चर में दखाया जारा है वैसे वैसे आपके सिस्टम पर भी step के according आपको step follow करते हो आपको ऐसे ही दिखाया जाएगा step 2 में आप type www.gmail.com address के साथ प्रेस करेंगे और enter की पर प्रेस कर देंगे ठीक है the Gmail window आपको open हो जाएगा इस तरीके से आपका window open हो जाएगा step 3 में आप create account create account पर किलिक करेंगे तो महाँ पर आपको क्या होगा एक new window open होगी वहाँ पर आपसे पूछेगा वो personal details आपकी आपक फुल नेम आपको first name last name password अगरा मतलब सारी details आपकी email id अगरे जो बनाएंगे वो सारी आपकी यहाँ पर आपकी personal details पूछेगा आपको जो आपको यहाँ पर फिल करनी है इसके बाद आप four step में first and last name type करेंगे फिल करेंगे और step five में username that you wish to use जो आपको username चाहिए न आप अपन password यहाँ चाहिए जो आपको याद रहे आप कभी भी अपना account खोलना चाहिए तो आप उस password से खोल सकें और enter करेंगे और confirm your password field में पहुंच जाएंगे ठीक है तो जैसे जैसे आप steps follow करेंगे देखिए यहाँ पर आपको अपनी pictures पे दिखाई देता रहेगा कि आपनी क्या-क service and privacy policy यानि कि यहाँ पर आपको privacy and terms policy यहाँ पर show हो जाएगा ठीक है जब यह शो होगा तो आप से agree का पूछे करेंगे यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे ठीक है जब यहाँ क्लिक करेंगे तो वह agree हो जाएगा ठीक है step 10 में welcome screen appear आपकी open हो जाएगी और इसके बाद आप क्लि continue to Gmail पर क्लिक करेंगे continue to Gmail पर क्लिक करेंगे आपको आपके एक ऐसा folder है आपको आपके email account के inbox में ले जायागा inbox एक ऐसा folder है जहाँ आपके थ्रूस receive email रखा जा सकता है ठीक है तो इस तरीके सा आप steps को follow करते हूँ अपना email account बना सकते हैं कि अब है signing out आपने जो आपका email है उसे sign out जब आपको करना होगा तो वो केसे करेंगे दिखे sign out जो है अपना काम जब आप complete करने के बाद आपको हमेशे अपना email account बंद कर देना चाहिए ठीक है जिसके अपने email पर अपना work करा कि जो को send करना है कुछ जो कुमेंट से जो भी work आपको करना आपने वो करा तो उसके बाद complete करने का बाद आपको आपको email account बंद कर देना चाहिए इसे sign out करके form में जाना जाता है ठीक है sign out के form में जाना जाता है इसे आपको अपने account से sign out करना होगा ताकि कोई other email ना पढ़ सके आपके email से edit का use करके unwanted email ना भेज सके इसलि इसलिए sign out करना हमाँ है जरूरी होता है ठीक है sign out करने के step से बस्क में आप sign out icon पर click करेंगे ठीक है महाँ आपको आपके browser window आपकी open हो जाएगी ठीक है इस तरीके से आप अपने email account से sign out करने के लिए steps है follow करके आपको sign out कर सकते हैं तो देखे जिसे कि chapter में यह हमाई chapter है complete होता इसमें हमें बताया कि internet कैसे use किया जाता है इंटरने को कैसे connect कर सकते हैं और internet में हम अपना email account कैसे बनाते हैं ठीक है वह steps बताएं है और email account को sign out करने के याणिए work complete दिया हुआ सब्कों अगर Imamya इसे त्युनकोंुन कहां गहोगत कर ना जब दोताती है थो सब्सक्राइब धर क्रदें चाहिए चाहिए करनें कियो Başkan reiterate कर सकते हैं हमें कैसे work करना है कैसे हमें email भेजना है कैसे हम एकर बनाना नहीं इसी को के आपको पता होना चाहिए ठीक है वह सबसे पहले तिंधा राइट करें एक अंसर फर्स्ट में आएगा आपका एक मॉडम step 2 second में आपका आएगा hyperlinks third third में आएगा आपका B yahoo 4 में C home page और 5 में C sign out तो यह तेकदा right करेक्त है यह आपको अपनी notebook में ही note करने है अब फिलिन्दा blanks में first में आपका help box लिखा है आपे इस hints में मैंने numbers डाल दी हूँ numbers को आप अपने numbers पर fill कर ले जागा जैसे कि first में आएगा web browser second second में आएगा web third में आएगा inbox fourth में आएगा sign out और fifth में आएगा website तो यह हमारे फिलिक्स थे जो कि आपको अपनी notebook में ही note करने है इसके बादे right T for true and F for false statement तो first में हमारा true, second, false, third true, fourth true और fifth भी true तो यह हमारे true, false यह भी आपको notebook में ही note करने है अब यह हमारे question answer से answer the following questions तो इसमें five questions है जिसमें four question omit है कटा हुआ है first, second, third और fifth question आपको note करने है notebook में ठीक है तो यह मैं आपको अभी answer करा देती हूँ तो first question है, what are the basic requirements of connecting to the internet तो first का answer है, the basic requirements for connecting to the internet are the computer, a working internet line and the right modem for that internet line in addition software programs such as internet, browser, email, user net, clients and other special applications are needed in order to access the internet second question, second question define the following www.isp or webpage, इनको define काना है www.the world wide web or web prefers to the group of all the webpage on the internet ISP, internet service provider, this is an organization that provides internet service webpage, a webpage is a documents or a page displays on your computer screen when your browser through the internet, ठीक है, ठीक है second का answer था third, what is hyperlink, a hyperlink is a word pairs or email that can take the user from the one part of a life to a file to another, it can also help the user navigate between different pages of the same websites of different websites question number 5, for omithe question, question number 5, why is important to sign out after completing your work, you should always close your email account after completing your work, this is no as no as sign out, you must sign out from your account so that no one else can read your email or send unwanted emails using your email address, ठीक है, तो यह हमारे question से four questions से जिसमें one, first, second, third, or fifth question आपको मैंने कराया है, यह आपको notebook में note करना है जो अधर वर्क है वो आपको बुक में not करिये ना, थैंक यू